नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप ऑनलाइन Glowroad पर अपने प्रोडक्ट को कैसे सेल कर सकती हैं और आज की इस वीडियो में ए टू जेड सारी चीजें बताने वाले हैं। सबसे पहले बताएंगे कि Seller Registration किस तरीके से किया जाता है। दूसरा हम बताएंगे आप अपने प्रोडक्ट को कैसे लिस्ट करोगे Glowroad पर, कैसे डालोगे। तीसरा, आपको अगर ऑर्डर आता है Glowroad से तो उस ऑर्डर को कैसे प्रोसेस करोगे। यानी कि आज की वीडियो में कंप्लीट गाइड रहने वाली है कि आपकी खुद की कोई प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को आप Glowroad पर बेचना चाहते हैं तो किस तरीके से बेच सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन से लेके अंतिम प्रोसेस तक की पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए अब चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और समझते हैं कि सबसे पहले Glowroad पर Seller Registration कैसे करेंगे।
सबसे पहले आप अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और वहाँ पर सर्च में डालिए Glowroad seller या Glowroad सप्लायर भी आप डाल सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं इस वेबसाइट का लिंक आप लोगों को दे दूंगा, जिससे आप उस लिंक पर क्लिक करोगे सीधा आप किसी भी ब्राउज़र में आ जाओगे और Glowroad की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हमने डाला है Glowroad सप्लायर। उसके बाद Glowroad की ये वेबसाइट ओपन होकर आती है glowroad.com। आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर बिकम अ सप्लायर का एक ऑप्शन दिखता है, इस पे आपको सबसे पहले क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक फॉर्म खुल के आ जाएगा, एक छोटा सा ही फॉर्म होगा। उससे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे दर्ज करना होगा। तो मोबाइल नंबर सही सही डालिए क्योंकि इसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और रजिस्टर now पर क्लिक कर दीजिए। चलिए हम भी फटाफट से डाल देते हैं और रजिस्टर now पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा। आपको ईमेल आईडी अपनी डालनी होगी, कोई पासवर्ड अच्छा सा सेलेक्ट करके यहाँ पे डाल दीजिए और अगर आपके पास कोई दूसरी ईमेल आईडी है तो वो भी यहाँ पे एंटर कर दीजिए। और उसके बाद क्रिएट अकाउंट पर आपको क्लिक करना होगा टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद। चलिए तो फटाफट से मैं भी ये डिटेल डाल देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है, आपको अपना जीएसटी नंबर यहाँ पे दर्ज करना होगा। तो आपका जो भी जीएसटी नंबर है वो डालिए और वेरीफाई पर क्लिक कर दीजिए। जीएसटी के सामने ही वेरीफाई का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जैसे ही आप कंटिन्यू करोगे आपके सामने एक पिकअप एड्रेस का ऑप्शन आएगा, तो आप पिकअप एड्रेस डाल दीजिए जहां से माल उठवाओगे। नेक्स्ट आपके बैंक डिटेल आपको अपनी डालनी होंगी। पिकअप एड्रेस आपके आधार कार्ड में होता है वो भी आप डाल सकते हैं, ऑटोमेटिकली वो डल जाता है। यहाँ पे आपको अपनी बैंक डिटेल डालनी होगी। तो बैंक डिटेल जो भी हैं जैसे bank name, IFSC code, account number डाल के कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। और जैसे ही कंटिन्यू पर आप क्लिक करोगे आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। तो चलिए हम भी कर देते हैं।
अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हम डिटेल डाल के कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे सामने एक और ऑप्शन आता है स्टोर नेम का। आप किस नाम से स्टोर अपना बनाना चाहते हैं, किस नाम से लोग आपके स्टोर को देखें वो डालना है, और आपका क्या नाम है वो आपको डालना है। यानी कि जो फर्म का नाम है वो आप पहले डाल दीजिए और अपना नाम नीचे डाल दीजिए और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। चलिए हम फटाफट से कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ये प्रोडक्ट या कैटलॉग अपलोड करने का ऑप्शन है, लेकिन फ़िलहाल में इसे समझने से पहले हम कुछ और चीज़ें भी समझते हैं। यहाँ पे आप सिंगल कैटलॉग अपलोड कर सकते हैं, बल्क में भी अपलोड कर सकते हैं और पूरे पूरे कलेक्शन भी ऐड कर सकते हैं एक ही बार में आप जो भी प्रोडक्ट बेचते हैं। हम जाते हैं होम पेज पर, कॉर्नर में आपको होम पेज का ऑप्शन दिखता है, उस पर हमें सबसे पहले क्लिक करना होगा। जैसे ही हम होम पेज पे जाएंगे तुरंत इसका होम पेज ओपन हो जाएगा और सप्लायर लॉगिन का ऑप्शन आपको कॉर्नर में दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे हमें आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर पर भेजा गया ओटीपी दर्ज करना होगा। आपके मोबाइल नंबर पर जो भी ओटीपी आया है उसे चेक कर लीजिए और उसी ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करके नीचे एक वेरीफाई का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा और आप लोग Glowroad के सेलर पैनल में एंटर कर जाओगे। तो चलिए फटाफट से मैं यहाँ पर डाल दिया है और वेरीफाई पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं वेरीफाई पर क्लिक करूंगा हमारे सामने सेलर पैनल लॉगिन होके आ जाएगा। अब सेलर पैनल कैसा होता है आप ये देख सकते हैं और किस तरीके से इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो मैं अब आपको बताता हूं। सबसे पहले परफॉर्मेंस डैशबोर्ड है, उससे ऊपर व्हाट्सएप नंबर अपडेट है। यहाँ पे आप अपना व्हाट्सएप नंबर डाल सकते हैं जिससे आपके अपडेट आपको व्हाट्सएप पे भी मिलना शुरू हो जाएंगे। जैसे ऑर्डर्स आए उसका अपडेट आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगा तो वो डाल दीजिए। उसके बाद परफॉर्मेंस डैशबोर्ड है, यहाँ पे आपका परफॉर्मेंस दिखाया जाता है कि 16 दिन का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, पूरी चीज़ें दिखाई जाती हैं। एवरेज ऑर्डर, एवरेज पिकअप कितने रहे हैं, ऑर्डर कैंसलेशन कितना रहा है और ऑर्डर रिटर्न्स आपके कितने रहे हैं, वो सारा परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको दिखाया जाता है। व्यू पर क्लिक करके आप इसके बारे में अधिक जानकारी भी ले सकते हैं। तो अभी क्या है कि अब हमने ये डिटेल यहाँ पे देख ली, लेकिन साइड में आपको बहुत सारे मेन्यू दिख रहे होंगे, उनको थोड़ा जल्दी जल्दी समझाऊंगा, बस आप समझते चलना क्योंकि जो लिखा है वही चीज़ें हैं। डिटेल में भी मैं समझाऊंगा आने वाली वीडियोज में कि किस तरीके से इस पे और आप ध्यान दे सकते हैं। तो चलिए अब इनके मेन्यू को थोड़ा अच्छे से समझते हैं। लेकिन आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक ये वीडियो लाइक नहीं की है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है तो फटाफट से दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर रिकमेंडेशन वाले ऑप्शन को देख सकते हैं, प्रोडक्ट रिकमेंडेशन, प्राइस रिकमेंडेशन और क्वालिटी डैशबोर्ड। इन तीनों का बड़ा सिंपल सा फंडा है, रिकमेंड करती हैं चीज़ों को। ये प्रोडक्ट को रिकमेंड करता है, प्राइस को रिकमेंड करता है, वो सारी चीज़ें। प्रोडक्ट एंड inventory का ऑप्शन है यहाँ पे, यहाँ पे inventory आप देख सकते हैं।
यहाँ पे बेसिकली वो ऑप्शन है जो बहुत ही आसानी से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। जैसे ऐड प्रोडक्ट का है तो ऐड करना है प्रोडक्ट तो इस पर क्लिक करना होगा। ऑर्डर्स का ऑप्शन है, उसमें ऑर्डर्स आ रही हैं तो वो दिखाई जाएंगे कितने पिक हुए हैं, कितने आपने एक्सेप्ट किए हैं, कितने कैंसिल कर दिए। बेसिकली इसमें जो डिटेल्स हैं वो कोई भी व्यक्ति आसानी से पढ़ के समझ सकता है कि ये क्या फीचर है, इस फीचर पे काम करने से क्या एक्शन होगा। यानी कि बहुत इजी टू यूज ये प्लेटफॉर्म है। जैसे ऑर्डर हिस्ट्री है, ऑर्डर हिस्ट्री में आप देख सकते हैं कितने पार्सल शिप हुए हैं, कितने डिलीवर्ड हुए हैं, कितने कैंसिल हुए हैं। सीधी सी बात है, ऑर्डर हिस्ट्री में यही ऑर्डर्स की हिस्ट्री दिखाई जाती है। जो आप ऑर्डर, जो आपको ऑर्डर मिलते हैं वो कितने शिप हो गए, कितने आरटीओ आ गए हैं, कितने कैंसिल हो गए हैं। रिपोर्ट्स हैं, इसमें आपकी रिपोर्ट दिखाई जाती है, जैसे अर्निंग की रिपोर्ट दिखाई जाती है, पेमेंट्स की रिपोर्ट दिखाई जाती है, आपके जो दूसरी चीज़ें हैं उनकी रिपोर्ट्स दिखाई जाती है, कमीशन रिपोर्ट दिखाई जाती है। मतलब कि यहाँ पे रिपोर्ट्स है, उसमें सभी रिपोर्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा या प्रमोशन, प्रमोशन में क्या होता है, आप अपने प्रोडक्ट को प्रमोट भी कर सकती हैं इनके थ्रू, तो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आपके प्रोडक्ट की रीच बढ़े। यानी कि ये इंटरफेस बहुत ही ज़्यादा ईजी है। यहाँ पे ऐड कैटलॉग पर क्लिक करके आप कैटलॉग अपलोड कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट अपलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों अब आप समझ चुके होंगे कि Glowroad पर Seller Registration कैसे होता है और आसानी से कोई भी व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर Glowroad पर अपना Seller Registration कर सकता है। अब भाई ये तो बात रही Seller Registration की, लेकिन हमारा दूसरा स्टेप आता है Products Listing का। तो दोस्तों प्रोडक्ट की लिस्टिंग किस तरीके से करेंगे वो जानने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, हमारी शूज की मैन्युफैक्चरिंग है, तो कोई भी व्यक्ति ऑनलाइन सेल करना चाहता है और उसको शूज चाहिए तो शूज आप हमसे खरीद सकते हैं। हमारे पास बहुत ही अच्छी रेट में आपको शूज मिल जाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया है, तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं और शूज की होलसेल रेट ले सकते हैं। तो अब चलते हैं ये समझने कि किस तरीके से प्रोडक्ट की लिस्टिंग की जाती है।
सबसे पहले ऐड न्यू प्रोडक्ट पर आपको क्लिक करना होगा सेलर पैनल में लॉगिन करने के बाद। यहाँ पे तीन तरह से प्रोडक्ट डाल सकते हैं। एक सिंगल प्रोडक्ट आप अपलोड कर सकते हैं, बल्क अपलोड कर सकते हैं और पूरा कैटलॉग भी अपलोड कर सकते हैं। पहले बात करेंगे सिंगल प्रोडक्ट अपलोड करने के बारे में। तो सबसे पहले अपलोड आपको दिख रहा होगा single product, add single product नाम से ये ऑप्शन दिख रहा होगा। इस पर हमें सबसे पहले क्लिक करना होगा। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। तो चलिए इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो सबसे पहले जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा एक नई विंडो हमारे सामने ओपन होके आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको क्या क्या करना है वो मैं समझाता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक इमेज अपलोड कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट का फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी और डायरेक्ट आप एक फ़ोटो यहाँ पे डाल सकते हैं, या गैलरी से भी डाल सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आपके फ़ोटो पड़े हैं तो वहाँ से भी आप अपने प्रोडक्ट का फ़ोटो डाल सकते हैं। मैं गैलरी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मेरे प्रोडक्ट पड़े हुए हैं गैलरी में, तो अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे डाल देता हूँ प्रोडक्ट। तो बहुत ईजी है प्रोडक्ट को पोस्ट करना। अभी आप दो मिनट के अंदर आसानी से समझ जाओगे कि कैसे आप अपडेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट करना होगा कि कौन सा प्रोडक्ट है। प्रोडक्ट के फ़ोटोशूट आपके अच्छे होने चाहिए। आप ये देख सकते हैं, ये मैंने अपने प्रोडक्ट का फर्स्ट फ़ोटो अपलोड कर दिया। ये अपलोडिंग पे चल रहा है। अभी हमें यहाँ पे बेसिक डिटेल डालनी है। क्या क्या डिटेल डालनी है? सबसे पहले आपको दिख रहेगा प्रोडक्ट टाइटल। आपको अपने प्रोडक्ट का नाम डाल देना है, जो भी आपका प्रोडक्ट का नाम है। तो चलिए प्रोडक्ट टाइटल में प्रोडक्ट का नाम मैं एंटर कर देता हूँ। प्रोडक्ट नाम में जैसे जो भी टाइप का आपका स्नीकर है, शूज है या कपड़े हैं, टी शर्ट है, वो आपको एंटर करना होगा। चलिए मैं एंटर कर देता हूँ। तो आप ये देख सकती हैं मैं यहाँ पे एंटर कर दिया हूँ। उसके बाद कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी होगी, आपके प्रोडक्ट की कैटेगरी क्या है। तो सेलेक्ट कैटेगरी पे क्लिक करते हैं। मेरी मेंस की कैटेगरी है, मैं मेंस पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं मेंस पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे आ गया है कि बॉटम बियर है, क्या है, मेरा फुट बियर है, तो मैं फुट बियर पे क्लिक करता हूँ। फुट बियर पे क्लिक करने के बाद कैजुअल शूज है, तो मेरा ये वाला तो कैजुअल ही है। इसके अलावा और भी चॉइस हैं, लेकिन मैं फॉर्मल कैजुअल जो भी है वो मैं सेलेक्ट यहाँ से कर सकता हूँ। तो कैजुअल शूज है तो मैं कैजुअल सेलेक्ट करूँगा। इसी तरह से आप भी जब अपने प्रोडक्ट को डालो तो अपने प्रोडक्ट की कैटेगरी अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं और उस कैटेगरी के अंतर्गत आप अपने प्रोडक्ट को डाल सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे सभी ऑप्शन मिल जाते हैं आपको। तो मैं कैजुअल सेलेक्ट कर लेता हूँ। कैजुअल पे मैंने यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो आपको ये सभी चीज़ें बड़े ध्यान में रख के करनी है। उसके बाद अब नीचे आती है लिस्टिंग प्राइस। लिस्टिंग प्राइस में आपको डालना है कि आप कितने रुपए की इसे लिस्ट करना चाहते हैं। तो जैसे ही हम लिस्टिंग प्राइस यहाँ पे डालेंगे, जैसे मेरे पास चॉइस है मैं कितने का इसे लिस्ट करना चाह रहा हूँ, और उसके बाद नीचे आप देखोगे तो एमआरपी का एक ऑप्शन आता है, लेकिन ये ऑप्शनल है। जिन जिन में टिक हो तो वो तो सभी भरने हैं और जिन जिन में नहीं है वो ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पे एक अमाउंट डाल दिया, एमआरपी भी मैं डाल देता हूँ। और आपको यहाँ पे लास्ट लिस्टिंग प्राइस के नाम से एक बगल में ऑप्शन दिखेगा, जहाँ पे दिखाया जाता है कि आपके प्रोडक्ट पर शिपिंग चार्ज Glowroad कितना लेगा और आपको फाइनल पे आउट कितना मिलेगा। जैसे योर पे आउट के सामने जो अमाउंट लिखा होगा वो आपका फाइनल पे आउट होगा, जो कि आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा सक्सेसफुल डिलीवर होने के बाद में। अब भाई ये भी हमने देख लिया। अब हमें सेलेक्ट कलर का ऑप्शन दे रहा है। अब कलर सेलेक्ट करना है, जो भी आपने प्रोडक्ट डाला है उस प्रोडक्ट का कलर क्या है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। जैसे मेरे इस प्रोडक्ट का कलर है ब्लू, तो मैं यहाँ पे ब्लू सेलेक्ट कर लूँगा। तो आपके प्रोडक्ट का जो भी कलर है वो सही सही सेलेक्ट करिए। तो चलिए हम इसमें ब्लू पर क्लिक कर देते हैं। अगर कोई और कलर होता तो हम स्क्रॉल करके नीचे भी देख सकते थे।
इसका मटेरियल कौन सा है जो हम प्रोडक्ट डाल रहे हैं और कौन से मटेरियल से बना हुआ है वो हमें सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि गारमेंट में भी, कपड़े में भी बहुत सारे मटेरियल होते हैं, शूज में भी होते हैं, हर चीज़ में होते हैं, तो वो हमें डालना पड़ेगा कि किस टाइप के मटेरियल से बना हुआ है। जैसे कैनवास से बना हुआ है तो मैं कैनवास डाल दूंगा। इसके अलावा यहाँ पे सेलेक्ट टाइप पे हम क्लिक करते हैं, किस टाइप का आपका ये शूज है ये आपको सेलेक्ट करना होगा। यानी कि बेसिक जानकारी आपको देनी होगी। लिस्टिंग इतनी हार्ड नहीं है, बहुत इजी है। बस आपको ये समझना है कि हमारे प्रोडक्ट के बारे में आपको चीज़ें बतानी है। अगर आपको अपने प्रोडक्ट की नॉलेज है तो आप इसको बड़ी आसानी से लिस्टिंग Glowroad पर कर सकते हैं किसी भी प्रोडक्ट की। तो आप ये देख सकते हैं, मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ कि मोजरी है मेरी, तो मैं मोजरी सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके अलावा साइज़ कौन-कौन सी अवेलेबल है आपके पास वो आपको सेलेक्ट करनी है, तो यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं यू के साइज़ आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरे जो भी दिए हुए हैं उनके हिसाब से आपको यहाँ पे साइज़ सेलेक्ट करने होंगे। यहाँ पे दो चीज़ें समझने वाली हैं। सामने तो साइज़ के सामने आपको टिक करना है, जैसे आपको जो जो आपके पास साइज़ अवेलेबल हैं इस पीस के। इसके अलावा सामने लिखा है inventory, यानी कि उन उन साइज के कितने कितने पीस आपके पास अवेलेबल है। जैसे मैं यहाँ पे जो भी डाल रहा हूँ 7 नंबर, 8 नंबर, 9 नंबर जो भी डालूंगा उनके मेरे पास कितनी कितनी inventory है। जैसे 7 नंबर के मेरे पास 10 पीस है तो मैं 10 डाल दूंगा inventory में, और जैसे ही मेरे को 10 ऑर्डर आ जाएंगे तो inventory में से वो ऑटोमेटिक आउट ऑफ स्टॉक हो जाएगा। Glowroad पे कोई भी देखेगा तो आउट ऑफ स्टॉक दिखाना शुरू कर देगा। तो मैं यहाँ पर जितना भी inventory डालूंगा वो सेल होने के बाद अपने आप ये आउट ऑफ स्टॉक हो जाएगा। फिर आपको inventory को दोबारा अपडेट करना पड़ेगा। तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। तो अभी क्या है कि अभी मैं इसमें आ, ये चीज़ें करता हूँ और नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ये सभी चीज़ें सही सही डाल देता हूँ। तो inventory मैनेज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और आपको inventory अच्छे से मैनेज करनी भी चाहिए। तो चलिए इसको मैं जल्दी से फटाफट से सबमिट कर देता हूँ और सबमिट करके और आगे स्टेप पर बढ़ते हैं। तो ये सभी डिटेल हमारी यहाँ पे सेव हो जाएगी। बस आपको यही याद रखना है कि आपके पास जितनी inventory है उतनी ही डालिए और inventory को अपडेट करते रहिए। जब जब आपके पास माल आ जाए आप इस inventory को अपडेट कर दीजिए, जिससे क्या होगा, अगर आप inventory को अपडेट नहीं करोगे तो Glowroad अपनी वेबसाइट से आपके प्रोडक्ट को तो आउट ऑफ स्टॉक दिखा देगा। फिर आप बैठते सोचते रहोगे बैठ के कि यार ऑर्डर क्यों नहीं आ रहे, ऑर्डर क्यों नहीं आ रहे, लेकिन आपका स्टॉक आउट हो जाएगा वहाँ से, तो आपको ऑर्डर आएंगे ही नहीं। बहुत बार लोग स्टार्टिंग में ये कन्फ्यूजन में रहते हैं कि यार ये तो बड़ा लफड़े वाली चीज़ है, क्या हुआ, ऑर्डर नहीं आ रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। तो अभी तक बीच में ही मैं बोलना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए।
अब आते हैं नीचे और ऑप्शन पे, सेलेक्ट स्टाइल, ये ऑप्शनल है, आप भरना चाहें ये ऑप्शनल चीज़ों को तो भर दीजिए, नहीं भरना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है। भरोगे तो ये है कि आपके कस्टमर को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपके प्रोडक्ट के बारे में, तो सेल होने के ज़्यादा चांस हो जाएंगे और कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो यहाँ पे आप जितने कैसी स्टाइल का है आपका ये, और वेट कितना है, वेट हमें यहाँ पे डालना होगा। स्टाइल कोड भी डाल सकते हैं, कोई भी कोड आप डालना चाहो तो। इसके अलावा वेट कितना है, 400 ग्राम, 500 ग्राम, जितना भी वेट है, 1 के जी, 2 के जी, वो आपको यहाँ पे डालना होगा। अब भाई डायमेंशन की बात करते हैं। वैसे तो ये सभी चीज़ें ऑप्शनल हैं, लेकिन फिर भी मैं डाल रहा हूँ क्योंकि आपको सारी चीज़ें बताना ज़रूरी हैं, जिससे कोई भी आपके मन में डाउट ना रहे, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी घातक होती है। इसलिए तो सबसे पहले मैं विड्थ, लेंथ, हाइट वगैरह ये सारी डिटेल डाल देता हूँ। ये सेंटीमीटर में डालनी होती है, पार्सल जो होता है उसकी विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, वो सारी चीज़ें आपको सही सही यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको एंटर करनी होती है। तो इंची टैप ले लीजिए और अपने किसी भी प्रोडक्ट को लेके उसकी हाइट, विड्थ सारी चीज़ें नाप लीजिए। कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनकी नहीं नापी जा सकती, तो वो ऑप्शनल हैं, तो उस केस में आप इसमें नहीं भी डालोगे तो भी कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। एक्सपायरी डेट का भी ऑप्शन है, लेकिन हमारा प्रोडक्ट ऐसा है ही नहीं कि एक्सपायर होता हो, तो वो आपको डाल देना है अगर आपका है, और नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। उसके अलावा नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं, ओरिजिन कहाँ का है ये प्रोडक्ट और डिस्क्रिप्शन डाल के अपलोड पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे ये हमारा प्रोडक्ट अपलोड हो जाएगा और ये अभी पेंडिंग में चला जाएगा। Glowroad की टीम इस प्रोडक्ट को वेरीफाई करेगी और उसके बाद इसे पब्लिक Glowroad पे कर देगी और Glowroad पे भी आप अपने प्रोडक्ट को देख सकते हैं। तो मैं अभी फाइनल डिस्क्रिप्शन यहाँ पे एंटर कर देता हूँ और जैसे ही मेरा डिस्क्रिप्शन एंटर हुआ आप ये देख सकते हैं मेरी कंप्लीट पोस्टिंग रेडी हो चुकी है। अपडेट पे मैं क्लिक करके इसे कभी भी अपडेट कर सकता हूँ। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं दोबारा से, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई चीज़ गलत तो नहीं होगी। रीचेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और जब हमें तसल्ली हो जाएगी सारी चीज़ें ठीक हैं तो अपलोड पर क्लिक कर देना है। अपलोड पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये लाइव हो जाएगा। आप कहोगे आपने तो एक ही फोटो डाला है, लेकिन Glowroad पे तो बहुत ज़्यादा दिखाई जाते हैं, चार चार फोटो दिखाई जाते हैं एक एक प्रोडक्ट के, वो कैसे करेंगे? तो चलिए वो भी मैं अब आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको ये प्रोडक्ट दिखेगा हमारा, तो एडिट प्रोडक्ट पर हमें क्लिक करना होगा। तो एडिट प्रोडक्ट आपको दिखेगा, एक डिलीट का दिखेगा, लेकिन आपको डिलीट नहीं करना है, एडिट पे क्लिक करना है, एडिट प्रोडक्ट पर। तो एडिट प्रोडक्ट पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा और नीचे आएगा ऐड मोर इमेज, तो आपको और इमेज यहाँ से ऐड कर देनी है। जब आप स्टार्टिंग में पोस्टिंग करते हो जब आपको ज़्यादा इमेज नहीं दिखती, लेकिन जब आप बाद में और भी पोस्टिंग करते हो तो उसके बाद आपको ऐड मोर इमेज का ऑप्शन दिखता है, तो आप और भी इमेज यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो फटाफट से मैं यहाँ पे और भी इमेज ऐड कर सकता हूँ। तो दोस्तों आज की जो हमने ये वीडियो बनाई है जिसमें सिंगल कैटलॉग पोस्टिंग आपको दिखाई है, सिंगल प्रोडक्ट की पोस्टिंग आपको दिखाई है कि अगर आपके पास सिंगल ही प्रोडक्ट है तो उसे कैसे पोस्ट करेंगे। इसके अलावा बल्क पोस्टिंग कैसे करेंगे उनकी वीडियो आगे इन फ्यूचर हम जरूर लाएंगे कि बल्क में जैसे दस दस प्रोडक्ट की एक साथ पोस्टिंग कैसे करें, तो वो सारी चीज़ें।
तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो हम आपको स्टार्टिंग से समझा रहे हैं, जीरो स्टेज से समझा रहे हैं, क्योंकि बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं ई कॉमर्स बिजनेस में, इसलिए हम बहुत ही धीमे धीमे अपनी वीडियो को चला रहे हैं और बहुत ही धीमे धीमे चीज़ों को आपको समझा रहे हैं, क्लियर कर रहे हैं, क्योंकि हमें भी टाइम मिले और आपको भी समझ आए ये चीज़ें जो हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आप ये देख सकते हैं मैंने तीन फ़ोटो यहाँ पर ऐड कर दिए हैं, एक और कर देता हूँ क्योंकि तीन शुभ नहीं माना जाता हमारे यहाँ, तो चार प्रोडक्ट के फ़ोटो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। बस प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, ओपन पे क्लिक करना है, यहाँ प्रोडक्ट अपलोड हो जाता है। अभी हमें क्या करना है, इसको स्क्रॉल करना है और सबसे नीचे आ जाना है और सबसे नीचे आके आप इसे अपडेट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। तो ये सभी प्रोडक्ट आपके दिखने लगेंगे। बस आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, Glowroad की टीम इसे वेरीफाई करेगी, क्योंकि अभी आप नए सप्लायर हैं तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है। और जब आप अच्छे सप्लायर हो जाते हैं उसके बाद जब पोस्टिंग करते हो तो दो दो घंटे बाद भी आपकी पोस्ट लाइव हो जाती है, आपकी पोस्ट दिखाई जाती है। अभी आपकी दो पोस्ट पेंडिंग है, मतलब मेरी दो पोस्ट पेंडिंग है जो यहाँ पे दिखाई जा रही हैं।
तो दोस्तों अब आप समझ चुके होंगे कि किस तरीके से Glowroad पर प्रोडक्ट की लिस्टिंग करती हैं। दोस्तों यहाँ पे एक चीज मैं ये भी बताना चाहूंगा, अगर आप लोग हमारे प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं और उनको ऑनलाइन सेल करना चाहते हैं तो आपके सेलर अकाउंट बनाना, प्रोडक्ट की लिस्टिंग करना, पैकिंग मटेरियल देना, सारे काम हम करते हैं। पैकिंग मटेरियल भी हम ही आपके यहाँ भेजते हैं, प्रोडक्ट भी भेजते हैं, आपकी लिस्टिंग कराते हैं, आपके अकाउंट बनाते हैं, ए टू जेड सारे काम हम आपके देखते हैं। अगर आप हमारे प्रोडक्ट खरीद के ई कॉमर्स बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो हम पूरा सपोर्ट करते हैं। अगर आप हमसे सपोर्ट लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया है, कोई भी आपको चार्ज नहीं देना, हम फ्री में आपकी हर चीज में हेल्प करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप प्रोडक्ट डाल देते हो तो आपको ऑर्डर आना शुरू हो जाता है, लेकिन इन ऑर्डर को किस तरीके से प्रोसेस करते हैं, कैसे ये ऑर्डर जाता है, उसकी बात करते हैं।
तो सबसे पहले आप कोई भी अपना ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। मैंने क्रोम ओपन कर लिया है और यहाँ पर अपना Glowroad का जो सेलर पैनल है उसे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आप नीचे आओगे, ऑर्डर सेक्शन में देखोगे तो नीचे आपको एक्सेप्ट एंड कंफर्म एड्रेस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर जो ऑर्डर आया है उसे सेलेक्ट कर लीजिए और आपको देखेगा कंफर्म ऑर्डर का ऑप्शन सबसे ऊपर की साइड, उस पर आपको क्लिक करना होगा। तो कंफर्म ऑर्डर पर मैं क्लिक कर देता हूं। उसके बाद पिकअप एड्रेस सेलेक्ट करिए और उसके बाद आप कंफर्म करिए। तो नेक्स्ट जैसे ही आप प्रोसीड करोगे इसे आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। आप नीचे आइए और सेलेक्ट करिए आपके ऑर्डर को, जो भी आपका ऑर्डर है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूं और डाउनलोड इनवॉइस पर क्लिक कर देते हैं। तो डाउनलोड इनवॉइस एंड मैनिफेस्टो पर जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे लैपटॉप में या कंप्यूटर में
इनवॉइस डाउनलोड हो जाएगा, जो कि आपको अभी स्क्रीन पर दिखना शुरू होगा। तो अभी ये डाउनलोड होना शुरू हो गया है और डाउनलोड होने के बाद ये ओपन हो गया है, तो आपको ये इस तरह का देखना शुरू हो जाएगा। हमें इसका प्रिंट आउट निकालना है क्योंकि यही शिपिंग इनवॉइस हमारे प्रोडक्ट के ऊपर लग के जाएगा। तो प्रिंट पर क्लिक करते हैं और उसके बाद सीधा प्रिंट पर हम क्लिक करेंगे तो ये प्रिंट निकलना शुरू हो जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं। तो हम सिंगल ऑर्डर का निकाल के दिखा रहे हैं। बल्क में आप एक साथ शिपिंग इनवॉइस डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन हम सिंगल का दिखा रहे हैं तो एक का करके आपको प्रोसीड करके दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पेज निकालने के लिए आ, मैं कमांड देता हूँ, प्रिंट पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं जैसे ही प्रिंट पर क्लिक करूँगा हमारा प्रिंटर ऑन हो चुका है और इसमें से अभी वो शिपमेंट और टैक्स इनवॉइस निकलना शुरू हो जाएगा। तो अभी आप ये देख सकते हैं ये प्रिंटर चालू हो गया है और चालू होने के बाद इसमें कागज़ अंदर जाना शुरू हो चुका है। और आपको बताना चाहूँगा इसमें टैक्स इनवॉइस और शिपिंग इनवॉइस दो होते हैं, तो आपको बीच में से कट कर लेना है। टैक्स इनवॉइस प्रोडक्ट के बॉक्स के अंदर रखना है और शिपिंग इनवॉइस और उस पार्सल के ऊपर चिपका देना है। आप ये देख सकते हैं। तो अब मैं प्रोडक्ट उठा के लाता हूँ, जिस प्रोडक्ट का ऑर्डर है उस प्रोडक्ट को निकालता हूँ। उसके बाद पॉलीथिन लेनी है, तो ये मैंने ले लिए दोनों प्रोडक्ट। अब मेरे को पॉलीथीन लेनी है और पॉलीथीन लेने के बाद आप ये देख सकते हैं इस पॉलीथीन में मुझे ये प्रोडक्ट रखना है, तो इसके अंदर रखूंगा और टैक्स इनवॉइस को इसके साथ अंदर ही रख दूंगा। तो ये आप देख सकते हैं ऊपर मैंने इसमें शिपिंग इनवॉइस लगा दिया, टैक्स इनवॉइस अंदर रख दिया। ये हमारा माल रेडी हो चुका है जाने के लिए।
तो अभी आपने देखा होगा कि Glowroad पर किस तरीके से ऑर्डर्स को प्रोसेस किया जाता है और आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से Glowroad पर ऑर्डर प्रोसेसिंग होती है। तो ये ऑर्डर जब हमने प्रोसेस कर दिया, अब हम इसे बस अपने घर पर रख देंगे, कुरियर वाला आएगा, यहाँ से माल को उठा ले जाएगा और कस्टमर को पहुंचा देगा। उसके बाद कस्टमर पेमेंट कुरियर वालों को करेगा, कुरियर वाले Glowroad को करेंगे और Glowroad अपना कमीशन काट के हमें पैसे दे देगा। तो इस तरीके से ये पूरा ई कॉमर्स बिजनेस चलता है। तो आप लोग अपना ई कॉमर्स बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल ना उठाएं तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए कि सर हमें ई कॉमर्स बिजनेस शुरू करना है, अपने शूज की लिस्ट दे दीजिए, तो हम आपको लिस्ट प्रोवाइड कर देंगे। तो जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप पे आइए, हम आपका इंतजार करेंगे और जल्दी से जल्दी अपना ई कॉमर्स बिजनेस शुरू करिए। तो दोस्तों आज की ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद।